राधे राधे प्रिय मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। आज के इस वीडियो में आप लोगों को मैं तर्पण करने की संपूर्ण विधि बता रहा हूँ। इस वीडियो के द्वारा स्वयं आप घर में और यजमान के वहाँ तर्पण कर सकते हैं। तो वीडियो को प्रारंभ करने से पूर्व यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे आने वाली नई वीडियो के नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन के बटन को भी अवश्य दबा लें। तो चलिए प्रारंभ करते हैं Tarpan Vidhi. सर्वप्रथम तर्पण करने से पूर्व संपूर्ण तर्पण की सामग्री को अपने पास में रख लें, जैसे कि कुश, जौ, तिल, श्वेत चंदन, अक्षत, पुष्प, तुलसी दल, जल आदि संपूर्ण तर्पण की सामग्री को अपने पास में रखें और आसन पर पूर्व की ओर मुख करके बैठें। सर्वप्रथम इन मंत्रों को बोलते हुए तीन बार जल को पिएं, अर्थात आचमन करें। ओम केशवाय नमः, ओम नारायणाय नमः, ओम माधवाय नमः। फिर इस मंत्र को बोलते हुए अपने हाथों को धो लें। ओम ऋषिकेशाय नमः। आचमन करने के बाद फिर दो कोशाओं की पवित्री दाहिने व तीन कोशाओं की पवित्री अपने बाएं हाथ की अनामिका अंगुली की जड़ में धारण करें। उसके बाद में अपने दाहिने हाथ में तीन कुशाओं को ले लें और कुशाओं का अग्रभाग पूर्व में रखते हुए अपने दाएं हाथ में जौ, अक्षत, जल आदि लेकर संकल्प करें। ओम विष्णुर्विष्णुर्विष्णुः श्रीमद्भगवतो महापुरुषस्य विष्णोराज्ञया प्रवर्तमानस्य अद्य श्रीब्रह्मणोऽह्नि द्वितीयपरार्धे श्रीश्वेतवाराहकल्पे वैवस्वतमन्वन्तरे अष्टाविंशतितमे कलियुगे कलिप्रथम चरणे जम्बूद्वीपे भरतखंडे भारतवर्षे आर्यावर्तैकदेशे अमुक क्षेत्रे। जिस भी क्षेत्र में आप रहते हो वहाँ पर आपको अपने क्षेत्र के नाम का उच्चारण करना है। विक्रम शके बौद्धावतारे अमुक नामनी संवत्सरे, यहाँ पर आपको संवत्सर के नाम का उच्चारण करना है। अमुकायने, यहाँ पर अयन के नाम का उच्चारण करना है। अभी दक्षिणायन है तो कहना है श्री सूर्य दक्षिणायने अमुक ऋत, यहाँ पर ऋतु के नाम का उच्चारण करना है। महामांगल्यप्रद मासोत्तमे मासे अमुक मासे, यहाँ पर महीने के नाम का उच्चारण करना है। अमुक पक्षे, यहाँ पर पक्ष के नाम का उच्चारण करना है। अमुक तिथ, यहाँ पर तिथि का उच्चारण करना है। अमुक वासरे, यहाँ पर वार के नाम का उच्चारण करना है। गुण गण विशेषण विशिष्टायाम शुभ पुण्यतिथ अमुक गोत्रोत्पन्नोहम, यहाँ पर आपको अपने गोत्र के नाम का उच्चारण करना है। अमुक शर्माहम, यहाँ पर आपको अपने नाम का उच्चारण करना है। यदि आप ब्राह्मण हैं तो शर्माहम का प्रयोग करेंगे, और यदि आप क्षत्रिय हैं तो वर्माहम का प्रयोग करेंगे, और यदि आप वैश्य हैं तो गुप्तोहम का प्रयोग करेंगे, और यदि आप शूद्र हैं तो दासोहम का प्रयोग करेंगे। ममोपात दुरितक्षय द्वारा श्री परमेश्वर प्रीत्यर्थम देवर्षि मनुष्य यम पितृतर्पणमहं करिष्ये। संकल्प को पढ़कर जल आदि को पात्र में छोड़ दें और उसके बाद में फिर ताम्र या रजत के पात्र में श्वेत चंदन, अक्षत, सुगंधित पुष्प व तुलसी दल रखकर पुनः उस पात्र के ऊपर एक हाथ अथवा प्रादेश मात्र लंबी तीन कुशा रखें, जिनका अग्रभाग पूर्व की ओर रहे। इसके पश्चात उस पात्र में तर्पण के लिए शुद्ध जल भरें। फिर उसमें रखे हुए तीनों कुशों को तुलसी के साथ संपुटाकार दाहिने हाथ में लेकर बाएं हाथ से उसे ढक लें और इस मंत्र व श्लोक का उच्चारण करते हुए उसमें देवताओं का आवाहन करें। ॐ विश्वे देवास आगत शृणताम इमगुं हवम् इदं बर्हिर्निखिदत। ॐ विश्वे देवाः शृणुते मगुं हवं मे जे अंतरिक्षे य उपद्यविष्ठजे अग्निजिह्वा उत वा जजत्रा आसद्यास्मिन् बर्हिषि मादयध्वम्। आगच्छन्तु महाभागा विश्वे देवा महाबलाः, ये तर्पणेऽत्र विहिताः सावधाना भवन्तु ते।
देवताओं का आवाहन करने के बाद अब Dev Tarpan करें। पूर्वाभिमुख होकर देव तीर्थ से ब्रह्मादि देवताओं के निमित्त पात्र में से एक एक अंजलि अक्षत मिला हुआ जल लेकर दूसरे पात्र में छोड़ें और इन मंत्रों का उच्चारण करते हुए Dev Tarpan करें। ॐ ब्रह्मा तृप्यताम्, ॐ विष्णुस्तृप्यताम्, ॐ रुद्रस्तृप्यताम्, ॐ प्रजापतिस्तृप्यताम्, ॐ देवास्तृप्यन्ताम्, ॐ छन्दांसि तृप्यन्ताम्, ॐ वेदास्तृप्यन्ताम्, ॐ ऋषयस्तृप्यन्ताम्, ॐ पुराणाचार्यास्तृप्यन्ताम्, ॐ गन्धर्वास्तृप्यन्ताम्, ॐ इतराचार्यास्तृप्यन्ताम्, ॐ संवत्सरः सावयवस्तृप्यताम्, ॐ देव्यस्तृप्यन्ताम्, ॐ अप्सरस्तृप्यन्ताम्, ॐ देवानुगास्तृप्यन्ताम्, ॐ नागास्तृप्यन्ताम्, ॐ सागरास्तृप्यन्ताम्, ॐ पर्वतास्तृप्यन्ताम्, ॐ सरितस्तृप्यन्ताम्, ॐ मनुष्यास्तृप्यन्ताम्, ॐ यक्षास्तृप्यन्ताम्, ॐ रक्षांसि तृप्यन्ताम्, ॐ पिशाचास्तृप्यन्ताम्, ॐ सुपर्णास्तृप्यन्ताम्, ॐ भूतानि तृप्यन्ताम्, ॐ पशवस्तृप्यन्ताम्, ॐ वनस्पतयस्तृप्यन्ताम्, ॐ औषधयस्तृप्यन्ताम्, ॐ भूतग्रामश्चतुर्विधस्तृप्यताम्। Dev Tarpan के पश्चात फिर इन मंत्रों का उच्चारण करते हुए मरीचि आदि ऋषियों को एक एक अंजलि जल प्रदान करें। ॐ मरीचिस्तृप्यन्ताम्, ॐ अत्रिस्तृप्यताम्, ॐ अंगिरास्तृप्यताम्, ॐ पुलस्त्यस्तृप्यताम्, ॐ पुलहस्तृप्यताम्, ॐ क्रतुस्तृप्यताम्, ॐ वसिष्ठस्तृप्यताम्, ॐ प्रचेतास्तृप्यताम्, ॐ भृगुस्तृप्यताम्, ॐ नारदस्तृप्यताम्। Rishi tarpan करने के बाद अब दिव्य मनुष्यों का तर्पण करें। कुशाओं को दाहिने हाथ की कनिष्ठिका के मध्य भाग में रखकर प्रजापत्य तीर्थ से प्रत्येक दिव्य मनुष्यों को उत्तराभिमुख होकर दो दो अंजलि जौ सहित जल दें। ॐ सनकस्तृप्यताम्, ॐ सनकस्तृप्यताम्, ॐ सनन्दनस्तृप्यताम्, ॐ सनन्दनस्तृप्यताम्, ॐ सनातनस्तृप्यताम्, ॐ सनातनस्तृप्यताम्, ॐ कपिलस्तृप्यताम्, ॐ कपिलस्तृप्यताम्, ॐ आसुरिस्तृप्यताम्, ॐ आसुरिस्तृप्यताम्, ॐ वोढुस्तृप्यताम्, ॐ वोढुस्तृप्यताम्, ॐ पंचशिखस्तृप्यताम्, ॐ पंचशिखस्तृप्यताम्। दिव्य मनुष्य तर्पण करने के बाद अब दिव्य पितृ तर्पण करें। कुशाओं को अपने दाहिने हाथ के अंगूठे और तर्जनी के मध्य में धारण कर लें और दक्षिण की ओर मुख करके बैठ जाएं और जनेऊ को अपसव्य कर लें और बायां घुटना मोड़कर पितृतीर्थ से काले तिल मिले हुए जल द्वारा तीन तीन अंजलि दिव्य पितरों को दें। ॐ कव्यवाडनलस्तृप्यताम् इदं सतिलं जलं तस्मै स्वधा नमः। ॐ कव्यवाडनलस्तृप्यताम् इदं सतिलं जलं तस्मै स्वधा नमः। ॐ कव्यवाडनलस्तृप्यताम् इदं सतिलं जलं तस्मै स्वधा नमः। ॐ सोमस्तृप्यताम् इदं सतिलं जलं तस्मै स्वधा नमः। ॐ सोमस्तृप्यताम् इदं सतिलं जलं तस्मै स्वधा नमः। ॐ सोमस्तृप्यताम् इदं सतिलं जलं तस्मै स्वधा नमः। ॐ यमस्तृप्यताम् इदं सतिलं जलं तस्मै स्वधा नमः। ॐ यमस्तृप्यताम् इदं सतिलं जलं तस्मै स्वधा नमः। ॐ यमस्तृप्यताम् इदं सतिलं जलं तस्मै स्वधा नमः। ॐ अग्निष्वात्ताः पितरस्तृप्यन्ताम् इदं सतिलं जलं तेभ्यः स्वधा नमः। ॐ अग्निष्वात्ताः पितरस्तृप्यन्ताम् इदं सतिलं जलं तेभ्यः स्वधा नमः। ॐ अग्निष्वात्ताः पितरस्तृप्यन्ताम् इदं सतिलं जलं तेभ्यः स्वधा नमः। ॐ सोमपाः पितरस्तृप्यन्ताम् इदं सतिलं जलं तेभ्यः स्वधा नमः। ॐ सोमपाः पितरस्तृप्यन्ताम् इदं सतिलं जलं तेभ्यः स्वधा नमः। ॐ सोमपाः पितरस्तृप्यन्ताम् इदं सतिलं जलं तेभ्यः स्वधा नमः। ॐ बर्हिषदः पितरस्तृप्यन्ताम् इदं सतिलं जलं तेभ्यः स्वधा नमः। ॐ बर्हिषदः पितरस्तृप्यन्ताम् इदं सतिलं जलं तेभ्यः स्वधा नमः। ॐ बर्हिषदः पितरस्तृप्यन्ताम् इदं सतिलं जलं तेभ्यः स्वधा नमः।
दिव्य पितृ तर्पण करने के बाद अब यम तर्पण करें। इन मंत्रों का क्रम से उच्चारण करते हुए यमराज को पितृतीर्थ से दक्षिण दिशा की ओर मुख करते हुए तीन तीन अंजलि तिलयुक्त जल दें। ओम यमाय नमः, ओम यमाय नमः, ओम यमाय नमः, ओम धर्मराजाय नमः, ओम धर्मराजाय नमः, ओम धर्मराजाय नमः, ओम मृत्यवे नमः, ओम मृत्यवे नमः, ओम मृत्यवे नमः, ओम अंतकाय नमः, ओम अंतकाय नमः, ओम अंतकाय नमः, ओम वैवस्वताय नमः, ओम वैवस्वताय नमः, ओम वैवस्वताय नमः, ओम कालाय नमः, ओम कालाय नमः, ओम कालाय नमः, ओम सर्वभूतशयाय नमः, ओम सर्वभूतशयाय नमः, ओम सर्वभूतशयाय नमः, ओम औदुम्बराय नमः, ओम औदुम्बराय नमः, ओम औदुम्बराय नमः, ओम दध्नाय नमः, ओम दध्नाय नमः, ओम दध्नाय नमः, ओम नीलाय नमः, ओम नीलाय नमः, ओम नीलाय नमः, ओम परमेष्ठिने नमः, ओम परमेष्ठिने नमः, ओम परमेष्ठिने नमः, ओम वृकोदराय नमः, ओम वृकोदराय नमः, ओम वृकोदराय नमः, ओम चित्राय नमः, ओम चित्राय नमः, ओम चित्राय नमः, ओम चित्रगुप्ताय नमः, ओम चित्रगुप्ताय नमः, ओम चित्रगुप्ताय नमः। यम तर्पण करने के बाद अब मनुष्य पितृ तर्पण करें। हाथ जोड़कर इस मंत्र का उच्चारण करते हुए सर्वप्रथम अपने संपूर्ण पितरों का आवाहन करें। ओम उशन्तस्त्वा निधि मह्योषन्तः समिधीमहि उशन्नुशत आवह पितृन् हविखे अत्तवे।
पितरों का आवाहन करने के बाद फिर इन वाक्यों का क्रम से उच्चारण करते हुए तीन तीन अंजलि पितृतीर्थ से तिलयुक्त जल अपने पितरों को प्रदान करें। सर्वप्रथम अपने पिता का तर्पण करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रः, यहाँ पर गोत्र का उच्चारण करें। अब यदि आप स्वयं तर्पण कर रहे हैं तो यहाँ पर आप कहेंगे अस्मत् पितुः, और यदि यजमान के वहाँ तर्पण कर रहे हैं तो कहेंगे युष्मद पितुः। युष्मद पितुः अमुक शर्मणः, यहाँ पर अपने पिता के नाम का उच्चारण करें। यदि ब्राह्मण हैं तो शर्मणः का प्रयोग करें, यदि क्षत्रिय हैं तो वर्मणः का प्रयोग करें, यदि वैश्य हैं तो गुप्तस्य का प्रयोग करें, और यदि शूद्र हैं तो दासस्य का प्रयोग करें। वसुरूपः तृप्यतामिदं जलं तस्मै स्वधा नमः। ॐ तत्सदद्य अमुक गोत्रः युष्मद् पितुः अमुक शर्मणः वसुरूपः तृप्यतामिदं जलं तस्मै स्वधा नमः। ॐ तत्सदद्य अमुक गोत्रः युष्मद् पितुः अमुक शर्मणः वसुरूपः तृप्यतामिदं जलं तस्मै स्वधा नमः। अपने पिता का तर्पण करने के बाद फिर अपने दादाजी का तर्पण करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रः, यहाँ पर गोत्र के नाम का उच्चारण करें। युष्मद पितामह, यदि आप स्वयं कर रहे हैं तो अस्मत् का प्रयोग करें और यहाँ पर फिर दादा के नाम का उच्चारण करें। अमुक शर्मणः रुद्ररूपः तृप्यतामिदं जलं तस्मै स्वधा नमः। इस वाक्य का भी तीन बार उच्चारण करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रः, यहाँ पर अपने गोत्र के नाम का उच्चारण करें। युष्मद पर पितामह, अब यहाँ पर अपने परदादा के नाम का आपने उच्चारण करना है। अमुक शर्मणः, यहाँ पर उनके नाम का उच्चारण करें। आदित्य रूपः तृप्यतामिदं जलं तस्मै स्वधा नमः। इस वाक्य का भी तीन बार उच्चारण करें। अपने परदादा का तर्पण करने के बाद फिर अपने माताजी का तर्पण करें। यदि माताजी जीवित हो तो तर्पण ना करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रा, यहाँ पर अपने गोत्र के नाम का उच्चारण करें। युष्मद मातुः, यदि स्वयं कर रहे हैं तो कहेंगे अस्मद मातुः। अमुकी देवी, यहाँ पर अपने माता के नाम का उच्चारण करें। वसुरूपा तृप्यतामिदं जलं तस्मै स्वधा नमः। इस वाक्य का भी तीन बार उच्चारण करें। अपनी माताजी का तर्पण करने के बाद में फिर अपने दादी का तर्पण करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रा, यहाँ पर अपने गोत्र के नाम का उच्चारण करें। युष्मद पितामही अमुकी देव्या, यहाँ पर अपने दादी के नाम का उच्चारण करें। रुद्ररूपा तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः, इस वाक्य का भी तीन बार उच्चारण करें। अपनी दादी का तर्पण करने के बाद में फिर अपनी परदादी का तर्पण करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रा, यहाँ पर गोत्र का नाम ले लें। युष्मत् प्रपितामही अमुकी देव्या, यहाँ पर परदादी का नाम ले लें। आदित्य रूपा तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः। परदादी का तर्पण करने के बाद यदि किसी की सौतेली माता हो और सौतेली माता की मृत्यु हो जाए तो उनका तर्पण इस प्रकार करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रा युष्मद सपत्न माता अमुकी देव्या, यहाँ पर सौतेली माता का नाम ले लें। वसुरूपा तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः, इस वाक्य का भी तीन बार उच्चारण करें। सौतेली माता का तर्पण करने के बाद फिर पितृतीर्थ से धारा रूप में जल गिराते हुए इन वैदिक मंत्रों का उच्चारण करें। ओम उदीरतामवर उत्परास उन्मध्यमाः पितरः सौम्यासः असुञ्य इयोरवृका ऋतज्ञास्तेनोवन्तो पितरो हवेखो अङ्गिरसो नः पितरो नवग्वा अथर्वाणो भृगवः सौम्यासः ते खाम्बयगुं सुमतौ जग्नियानामपि भद्रे सौमनसे श्याम आयन्तु नः पितरः सौम्यासोऽग्निख्वात्ताः पथिभिर्देवयानेः अस्मिन् जग्ने स्वधया मदन्तोऽधिब्रुवन्तु ते वन्त्वस्मान्न ऊर्जं वहन्तिर्मृतं घृतं पयः कीलालं परिस्रुतं स्वधास्थतर्पणं।
तर्पयत मे पितृन्ना। पितृभ्यः स्वधायिभ्यः स्वधा नमः। पितामहेभ्यः स्वधायिभ्यः स्वधा नमः। प्रपितामहेभ्यः स्वधायिभ्यः स्वधा नमः। अक्षन् पितरो मीमदन्तपितरोति त्रिपन्तपितरः पितरः सुन्धध्वं मा। जे चेह पितरो जे च नेह जाश्च विद्यया ऊच न प्रविद्य त्वं वेत्थजति ते जातवेदः स्वधाभिर्जज्ञगुं सुकृतं जुखस्व। मधुवातारितायते मधुशरन्ति सिन्धवः माध्वीर्नः सन्तोखदीः मधुनक्तमुतोखसो मधुमत्पार्थिवगुंरजः मधुद्यौरस्तु नः पिता मधुमान्नो वनस्पतिर्मधुमा अस्तु शूर्जः माध्वीर्गावो भवन्तु नः। ॐ मधु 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 तृप्यध्वं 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 मा। ॐ नमो वः पितरो रसाय नमो वः पितरः शोखाय नमो वः पितरो जीवाय नमो वः पितरः स्वधाय नमो वः पितरो घोराय नमो वः पितरो मन्यवे नमो वः पितरः पितरो नमो वो गृहान्नः पितरो दत्तसतो वः पितरो देष्मे तद्वः पितरो वास आधत्त। इन मंत्रों का उच्चारण करने के बाद फिर द्वितीय गोत्र का तर्पण करें, अर्थात अपने नैनिहाल पक्ष के नाना आदि का तर्पण तिलयुक्त जल से पितृतीर्थ द्वारा तीन तीन अंजलि जल देते हुए करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रः, यहाँ पर अपने नैनिहाल के गोत्र का उच्चारण करें। युष्मद मातामह अमुक शर्मणः, यहाँ पर अपने नाना के नाम का उच्चारण करें। यदि ब्राह्मण हैं तो शर्मणः, यदि क्षत्रिय हैं तो वर्मणः, यदि वैश्य हैं तो गुप्तः और यदि शूद्र हैं तो दासः का प्रयोग करें। वसुरूपस्तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः, इस वाक्य का भी तीन बार उच्चारण करें। अपने नाना का तर्पण करने के बाद में फिर परनाना का तर्पण करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रः, गोत्र के नाम का उच्चारण करें। युष्मद प्रमातामह अमुक शर्मणः, यहाँ पर परनाना के नाम का उच्चारण करें। रुद्र रूपः तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः। इस वाक्य का भी तीन बार उच्चारण करें। परनाना का तर्पण करने के बाद फिर वृद्ध परनाना का तर्पण करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रः, यहाँ पर नैनिहाल के गोत्र का उच्चारण करें। युष्मद वृद्ध प्रमातामह अमुक शर्मणः, यहाँ पर अपने वृद्ध परनाना के नाम का उच्चारण करें। आदित्य रूपः तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः। फिर उसके बाद में अपनी नानी का तर्पण करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रा, यहाँ पर नैनिहाल के गोत्र का उच्चारण करें। युष्मद मातामही अमुकी देव्या, यहाँ पर नानी के नाम का उच्चारण करें। वसुरूपा तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः। इस वाक्य का भी तीन बार उच्चारण करें। फिर उसके बाद में अपनी परनानी का तर्पण करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रा, यहाँ पर नैनिहाल के गोत्र का उच्चारण करें। युष्मत् प्रमातामही अमुकी देव्या, यहाँ पर अपने परनानी के नाम का उच्चारण करें। रुद्ररूपा तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः। इस वाक्य का भी तीन बार उच्चारण करें। फिर उसके बाद में अपनी वृद्ध परनानी का तर्पण करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रा, यहाँ पर नैनिहाल के गोत्र का उच्चारण करें। युष्मद वृद्ध प्रमातामही, यहाँ पर अपने वृद्ध परनानी के नाम का फिर उच्चारण करें। अमुकी देव्या आदित्य रूपा तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः। इस वाक्य का भी तीन बार उच्चारण करें। द्वितीय गोत्र का तर्पण करने के उपरांत फिर अपनी धर्म पत्नी से लेकर आप्त पर्यंत, अर्थात जो भी सगे संबंधी आपके मृत हो गए हों, जिनकी मृत्यु हो गई हो, उनके गोत्र व नाम का उच्चारण करते हुए एक एक अंजलि तिलयुक्त जल उन्हें पितृतीर्थ के द्वारा प्रदान करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रा, यहाँ पर गोत्र का नाम, और यदि आपकी पत्नी जीवित न हो तो यहाँ पर अपनी पत्नी का तर्पण करें। तो यहाँ पर आपने कहना है अस्मत् भार्या, और यदि यजमान के वहाँ कर रहे हैं तो कहना है युष्मद भार्या। अमुकी देव्या, यहाँ पर पत्नी के नाम का उच्चारण। वसुरूपा तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः। फिर यदि आपका पुत्र जीवित न हो, यदि आपके पुत्र की मृत्यु हो गई हो, तो अपने पुत्र को भी इस वाक्य के द्वारा एक अंजलि जल पितृतीर्थ के द्वारा प्रदान करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रः, अपने गोत्र का नाम। युष्मद सुतः अमुक शर्मणः, यहाँ पर अपने पुत्र के नाम का उच्चारण करें। वसुरूपः तृप्यतामिदं जलं तस्मै स्वधा नमः। यदि आपकी कोई कन्या मृत हो गई हो तो उस कन्या का तर्पण इस वाक्य के द्वारा करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रा, यहाँ पर गोत्र के नाम का उच्चारण, युष्मत् कन्या अमुकी देवी, यहाँ पर कन्या के नाम का उच्चारण, वसुरूपा तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः। और आपके चाचा की यदि मृत्यु हो गई हो तो अपने चाचा का तर्पण इस वाक्य के द्वारा करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रः, गोत्र के नाम का उच्चारण, युष्मत् पितृभ्यः अमुक शर्मणः, यहाँ पर अपने चाचा के नाम का उच्चारण, वसुरूपः तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः। यदि आपके मामा भी जीवित न हो, मामा की भी मृत्यु हो गई हो तो इस वाक्य को पढ़कर मामा का तर्पण करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रः, यहाँ पर मामा के गोत्र का उच्चारण, युष्मद मातुलः अमुक शर्मणः, यहाँ पर मामा के नाम का उच्चारण, वसुरूपः तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः। यदि आपके कोई भाई की मृत्यु हो गई हो तो इस वाक्य को पढ़ते हुए अपने भाई का तर्पण करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रः, यहाँ पर गोत्र का उच्चारण, युष्मद भ्राता अमुक शर्मणः, यहाँ पर अपने भाई के नाम का उच्चारण, वसुरूपः तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः। यदि आपका कोई सौतेला भाई जीवित न हो तो इस वाक्य को पढ़ते हुए सौतेले भाई का तर्पण करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रः, यहाँ पर गोत्र के नाम का उच्चारण, युष्मत् सापत्न भ्राता अमुक शर्मणः, यहाँ पर सौतेले भाई का नाम, वसुरूपः तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः। यदि आपकी बुआ भी जीवित न हो तो इस वाक्य को पढ़ते हुए अपनी बुआ का तर्पण करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रा, यहाँ पर बुआ के गोत्र का नाम, युष्मत् पितृ भगिनी अमुकी देवी, यहाँ पर बुआ के नाम का उच्चारण, वसुरूपा तृप्यताम इदम जलम तस्मै स्वधा नमः। और यदि आपकी मौसी भी जीवित न हो तो इस वाक्य को पढ़ते हुए मौसी का तर्पण करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रा, यहाँ पर मौसी के गोत्र का उच्चारण, युष्मद मातृभगिनी अमुकी देवी, यहाँ पर मौसी के नाम का उच्चारण, वसुरूपा तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः।
यदि आपकी कोई अपनी सगी बहन जिसकी डेथ हो गई हो, जो मृत हो गई हो, तो इस वाक्य को पढ़ते हुए अपनी सगी बहन का तर्पण करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रः, यहाँ पर गोत्र के नाम का उच्चारण, युष्मद् भगिनी अमुकी देवी, यहाँ पर बहन के नाम का उच्चारण, वसुरूपा तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः। यदि आपकी कोई सौतेली बहन हो और इसकी मृत्यु हो गई हो तो इस वाक्य को पढ़ते हुए अपनी सौतेली बहन का तर्पण करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रः, यहाँ पर गोत्र के नाम का उच्चारण, युष्मत् सापत्न भगिनी, यहाँ पर भगिनी के नाम का फिर उच्चारण करें, अमुकी देव्या वसुरूपा तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः। यदि आपके श्वशुर की भी मृत्यु हो गई हो तो अपने श्वशुर का तर्पण इस वाक्य को पढ़ते हुए करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रः, यहाँ पर अपने श्वशुर के गोत्र के नाम का उच्चारण करें। युष्मच्छ्वशुरः अमुक शर्मणः, यहाँ पर श्वशुर के नाम का उच्चारण करें। वसुरूपः तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः। जो आपके गुरु हैं, यदि उनकी भी मृत्यु हो गई हो तो अपने गुरु का तर्पण इस वाक्य को पढ़ते हुए करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रः, यहाँ पर गुरु के गोत्र का उच्चारण, युष्मद् गुरुः अमुक शर्मणः, यहाँ पर अपने गुरुजी का नाम, वसुरूपः तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः। यदि आपका कोई शिष्य हो और उसकी मृत्यु हो गई हो तो अपने शिष्य का तर्पण इस वाक्य को पढ़ते हुए करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रः, यहाँ पर शिष्य के गोत्र के नाम का उच्चारण, युष्मच्छिष्यः अमुक शर्मणः, यहाँ पर शिष्य के नाम का उच्चारण, वसुरूपः तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः। यदि आपके किसी मित्र की भी मृत्यु हो गई हो तो अपने मित्र का तर्पण इस वाक्य को पढ़ते हुए करें। ओम तत्सदद्य अमुक गोत्रः, यहाँ पर मित्र के गोत्र का नाम, युष्मन मित्रम अमुक शर्मणः, यहाँ पर अपने मित्र के नाम का उच्चारण, वसुरूपः तृप्यतामिदं जलम तस्मै स्वधा नमः। तो प्रिय मित्रों, सगे संबंधियों का तर्पण करने के बाद में फिर पूर्वाभिमुख होकर जनेऊ को सव्य कर लें और इन दो श्लोकों का उच्चारण करते हुए देव तीर्थ से फिर पुनः जलधारा गिराएं। देवासुरास्तथा यक्षा नागा गंधर्व राक्षसाः पिशाचा गुह्यकाः सिद्धाः कूष्माण्डास्तरवः खगाः जलेचरा भूनिलया वायवाधाराश्च जन्तवः तृप्तिमेते प्रयान्त्वाशु मद्यत्तेनाम्बुनाखिलाः।
फिर उसके बाद में पुनः दक्षिणाभिमुख होकर जनेऊ को अपसव्य कर लें और इन श्लोकों का उच्चारण करते हुए पितृतीर्थ से जलधारा गिराएं। नरकेषु समस्तेषु यातनासु च ये स्थिताः तेषामाप्यायनाय तत् दीयते सलिलं मया। ये बान्धवा बान्धवा वा येऽन्यजन्मनि बान्धवाः ते सर्वे तृप्तिमायान्तो ये चास्मत्तोयकाङ्क्षिणः। ये मे कुले लुप्तपिण्डाः पुत्रदारविवर्जिताः तेषां हि दत्तमक्षयमिदमस्तु तिलोदकम्। आब्रह्मस्तम्भपर्यन्तं देवर्षि पितृमानवाः तृप्यन्तु पितरः सर्वे मातृमाता महादयः। अतीतकुलकोटीनां सप्तद्वीपनिवासिनाम् आब्रह्मभुवान्नालोका दिदमस्तु तिलोदकम्। पितृतीर्थ से जलधारा गिराने के बाद में अब वस्त्र निष्पीड़न करें, अर्थात अपने अंगोछे को चार आवृत्ति से लपेटकर जल में डुबाएं और बाहर लाकर इस श्लोक का उच्चारण करें। ये के चास्मत्कुले जाता अपुत्रा गोत्रिणो मृताः ते गृह्णन्तु मया दत्तं वस्त्र निष्पीडनोदकम्। अपसव्य से ही अपने बाएं भाग में जमीन पर उस वस्त्र को या अंगोछे को निचोड़ें। यदि आपके घर में किसी मृत पुरुष का वार्षिक श्राद्ध आदि कर्म हो तो वस्त्र निष्पीड़न कदापि नहीं करें। वस्त्र निष्पीड़न करने के बाद में फिर भीष्म तर्पण करें। दाहिनी ओर मुख करके पितृ तर्पण के तुल्य ही जनेऊ को अपसव्य करके वह हाथ में कुश की पवित्री धारण कर भीष्म पितामह के लिए पितृतीर्थ से तिल मिश्रित जल से इस श्लोक का उच्चारण करते हुए तर्पण करना चाहिए। वैयाघ्रपद गोत्राय सांकृति प्रवराय च गंगापुत्राय भीष्माय प्रदास्येऽहं तिलोदकम् अपुत्राय ददाम्येतत् सलिलं भीष्मवर्मणे। भीष्म तर्पण करने के बाद फिर शुद्ध जल से आचमन करके प्राणायाम करें और यज्ञोपवीत को सव्य अर्थात बाएं कंधे पर करके एक लोटे में शुद्ध जल भरकर उसके मध्य भाग में अनामिका अंगुली से षटदल कमल का निर्माण करें और उसमें सफ़ेद चंदन, अक्षत, पुष्प और तुलसी छोड़ें। पुनः दूसरे पात्र में चंदन से षटदल कमल बनाकर उसमें पूर्वादि दिशाओं के क्रम से ब्रह्मादि देवताओं का आवाहन व पूजन कर पहले पात्र के जल से उन पूजित देवताओं के लिए अर्घ्य अर्पित करें।
उसके पश्चात इन मंत्रों का उच्चारण करते हुए अर्घ्य दान करें। ॐ ब्रह्मजज्ञानं प्रथमं पुरस्ताद्विषीमतः सुरुचो वेन आवह स बुध्न्या उपमा अस्य विष्ठाः सतश्च जोनिमसतश्च विवः। ॐ ब्रह्मणे नमः। ब्रह्माणं पूजयामि। ॐ इदं विष्णुर्विचक्रमे त्रेधा निदधे पदं समूढमस्य पागुंसुरे स्वाहा। ॐ विष्णवे नमः। विष्णुं पूजयामि। ॐ नमस्ते रुद्रमन्यव उतोत इखवे नमः। बाहुभ्यामुतते नमः। ॐ रुद्राय नमः। रुद्रं पूजयामि। ॐ तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ सवित्रे नमः। सवितारं पूजयामि। ॐ मित्रस्य चर्खणी धृतो वो देवस्य सानसि द्युम्नं चित्रस्रवस्तमम्। ॐ मित्राय नमः। मित्रं पूजयामि। ॐ इमं मे वरुणश्रुधि हवमद्या च मृडय त्वामवस्युराचके। ॐ वरुणाय नमः। वरुणं पूजयामि। अर्घ्यदान करने के बाद में फिर सूर्योपस्थान करें। अपने दोनों हाथों को ऊपर की ओर करते हुए पूर्वाभिमुख होकर सूर्योपस्थान करें। ॐ अदृश्रमस्य केतवो वृष्मयो जनाँ अनु भ्राजन्तो अग्नयो यथा उपयामगृहीतोऽसि सूर्जायत्वा भ्राजायेखते जोनिः सूर्जायत्वा भ्राजाय सूर्यभ्राजिष्ठभ्राजिष्ठस्त्वं देवेष्वसि भ्राजिष्ठोऽहं मनुष्येखो भूया सम्मा। सूर्योपस्थान करने के बाद में फिर इन मंत्रों को बोलते हुए दिग देवताओं को, दश दिशाओं के देवताओं को नमस्कार करें। ॐ इंद्राय नमः प्राच्ये, ॐ अग्नये नमः आग्नेये, ॐ यमाय नमः दक्षिणाये, ॐ निर्ऋतये नमः नैऋत्ये, ॐ वरुणाय नमः पश्चिमाये, ॐ वायवे नमः वायव्ये, ॐ सोमाय नमः उदीच्ये, ॐ ईशानाय नमः ऐशान्ये, ॐ ब्रह्मणे नमः ऊर्ध्वाये, ॐ अनंताय नमः अधराये।
दस दिशाओं के देवताओं को नमस्कार करने के बाद में फिर इन नाम मंत्रों का उच्चारण करते हुए जल में इन देवताओं को प्रणाम करें। ओम ब्रह्मणे नमः, ओम अग्नये नमः, ओम पृथिव्यै नमः, ओम औषधिभ्यो नमः, ओम वाचे नमः, ओम वाचस्पतये नमः, ओम महद्भ्यो नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम अद्भ्यो नमः, ओम अपां पतये वरुणाय नमः। जल में इन देवताओं को नमस्कार करने के बाद में फिर मुख मार्जन करें, अर्थात अपने दोनों हाथों की अंजलि में जल लेकर इस मंत्र का उच्चारण करते हुए अपने मुख को धो लें। ओम संवर्चसा पयसा संतनोभिरगन्महि मनसा सगुं शिवेन त्वष्टा सुदत्रो विदधातु रायानुमाष्ट तन्वोज्जद्विलिष्टं मा। फिर उसके बाद में इस मंत्र का उच्चारण करते हुए देवगणों का विसर्जन करें। ओम देवा गातु विदो गातुं वित्त्वा गातुमिता मनसस्पत इमं देवजज्ञगुं स्वाहा वाते धाः। फिर उसके बाद में अपने दाहिने हाथ में शुद्ध जल लेकर तर्पण पात्र के ऊपर घुमाते हुए भूमि पर छोड़ दें और इस वाक्य का उच्चारण करें। अनेन यथाशक्तिकृतेन देवर्षि मनुष्य यम पितृतर्पणाख्येन कर्मणा भगवान मम समस्त पितृस्वरूपी जनार्दन वासुदेवः प्रियतां न मम। ओम ब्रह्मार्पणमस्तु। फिर उसके बाद में अपने हाथ में पुष्प लेकर हाथ जोड़ते हुए इन वाक्यों का उच्चारण करें और पुष्प को तर्पण पात्र में छोड़ दें। प्रमादात् कुर्वतां कर्म प्रच्यवेताध्वरेषु यत् स्मरणादेव तद्विष्णोः सम्पूर्णं स्यादिति श्रुतिः। यस्य स्मृत्या च नामोक्त्या तपो यज्ञक्रियादिषु न्यूनं सम्पूर्णतां याति सद्यो वन्दे तमच्युतम्। ॐ विष्णवे नमः। ॐ विष्णवे नमः। ॐ विष्णवे नमः। पुष्प को चढ़ा दें, उसके बाद में शुद्ध जल से आचमन कर लें। तो प्रिय मित्रों, ये थी तर्पण करने की संपूर्ण विधि। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में ओम पितृदेवाय नमः जरूर लिखें।